पाँच सौ वर्षों के बाद राम घर आएंगे, राम आएंगे। पाँच सौ वर्षों के बाद राम घर आएंगे, राम आएंगे। हो राम आएंगे, आएंगे, राम आएंगे, राम आएंगे, आएंगे, राम आएंगे।
नमस्कार, मैं हूं देवांजलि मोइत्रा। पाँच सौ वर्षों के लंबे संघर्ष के बाद राम बाईस जनवरी को अयोध्या में साक्षात पधार रहे हैं। लेकिन क्या उस सर्द रात का वाकया जानते हैं जब विवादित ढांचे में प्रभु श्री राम की मूर्तियां प्रकट हुई? कौन है वो मुख्य किरदार जिसने राम मंदिर के लिए अग्रणी भूमिका निभाई? उस वक्त भी जब मूर्ति प्रकट हुई, उस वक्त भी जब ये आंदोलन आगे बढ़ा और उस मकाम तक भी जब उन्होंने ये वचन धारण किया था कि इस देश में अगर कुछ बनना चाहिए तो वो है राम मंदिर। राम मंदिर बनाने से कोई न्यायालय या सरकार हमें रोक नहीं सकी, रोक नहीं सकती, रोक नहीं सकती। रामलला हम आएंगे, मंदिर वहीं बनाएंगे। बाईस दिसंबर उन्नीस सौ उनचास वो सर्द रात थी अयोध्या की। अचानक ये खबर फैली कि बाबरी के विवादित ढांचे यानी राम मंदिर में राम चबूतरे पर प्रभु श्री राम प्रकट हुए। ये खबर अयोध्या से निकलकर दिल्ली पहुंची और पूरे देश में जंगल की आग की तरह फैल गई। राम की मूर्ति देखने के लिए राम भक्तों का दिल झूम उठा, क्योंकि राम मंदिर की लड़ाई को नई दिशा मिल गई। उस वक्त सबसे अहम भूमिका अगर किसी ने निभाई तो वो थे परमहंस रामचंद्र दास। वो एक ऐसे व्यक्ति थे जिन्हें राम जन्मभूमि के पूरे आंदोलन में अग्रणी माना जाता है। परमहंस रामचंद्र दास ने आंदोलन से लेकर राम मंदिर के लिए पहली ईंट रखने तक की दास्ता में भूमिका निभाई। राम मंदिर के आंदोलन में हजारों लोगों ने कुर्बानियां दी। सैकड़ों लोगों के अथक परिश्रम से अयोध्या में राम मंदिर का सपना साकार हो रहा है। लेकिन राम मंदिर निर्माण का श्रेय केवल एक आदमी को देने की बात हो तो निश्चित रूप से परमहंस दास का ही नाम आता है। जब राम मंदिर में मूर्तियां प्रकट हुई तो आरोप महंत अभिराम दास, रामसकल दास, सुदर्शन दास सहित करीब पचास लोगों पर लगा। एफ I R दर्ज हुई, मामला अदालत तक पहुंचा। जाहिर है कि इन संतों का काम जूनियर संतों ने ही किया होगा। जूनियर संतों में उस समय सबसे अगुआ थे परमहंस रामचंद्र दास जी। हालांकि उन्हें कभी आरोपी नहीं बनाया गया, लेकिन उस वक्त देश में सनसनी फैली जब उन्होंने एक इंटरव्यू के दौरान खुद कहा, मैं ही हूं जिसने मस्जिद में मूर्ति को रखा था।
मूर्ति रखने की बात रामचंद्र दास ने भले ही कभी कभी बोल दी हो, पर वो इसका श्रेय लेने की कभी कोशिश नहीं करते थे। हमेशा इस मुद्दे पर चुप्पी साध लेते थे। पर सोलह जनवरी उन्नीस सौ पचास को सिविल जज की अदालत में हिंदू पक्ष की ओर से मुकदमा दायर कर जन्मभूमि में स्थापित भगवान राम और अन्य मूर्तियों को न हटाने और पूजा की इजाजत देने की मांग रामचंद्र दास ने ही की थी और दिगंबर अखाड़ा के महंत रहे परमहंस को कोर्ट ने इजाजत भी दे दी। महंत रामचंद्र दास के नेतृत्व में ही राम जन्मभूमि की मुक्ति के लिए धर्म संसद की शुरुआत की गई। उन्नीस सौ चौरासी की पहली धर्म संसद नई दिल्ली में हुई, जिसमें अयोध्या, मथुरा, काशी के धर्म स्थानों की मुक्ति का प्रस्ताव रखा गया। परमहंस रामचंद्र दास की अध्यक्षता में राम जन्मभूमि संघर्ष की कार्य योजना के संचालन में पहली बैठक हुई, जिसमें श्री राम जन्मभूमि मुक्ति यज्ञ समिति का गठन हुआ। जन्मभूमि को मुक्त कराने के लिए जनगणना के लिए सीतामढ़ी से अयोध्या तक राम जानकी रथ यात्रा का कार्यक्रम भी इसी बैठक में तय हुआ। दिसंबर उन्नीस सौ पचासी में दूसरी धर्म संसद उडुपी में परमहंस की अध्यक्षता में हुई, जिसमें निर्णय हुआ कि अगर आठ मार्च उन्नीस सौ छियासी को महाशिवरात्रि तक राम जन्मभूमि पर लगा ताला नहीं खुला तो महाशिवरात्रि के बाद ताला खोलो आंदोलन ताला तोड़ो में बदल जाएगा और आठ मार्च के बाद हर दिन देश के प्रमुख धर्माचार्य इसका नेतृत्व करेंगे। बाबा की धमकी का असर हुआ और एक फरवरी उन्नीस सौ छियासी को कोर्ट के फैसले के बाद ताला खोल दिया गया, जिसे कांग्रेस कहती है राजीव गांधी ने खुलवाया, लेकिन ताला खुलवाने के पीछे संतों का संघर्ष था। जनवरी उन्नीस सौ नवासी में प्रयाग महाकुंभ के अवसर पर आयोजित तीसरी धर्म संसद में शिला पूजन और शिलान्यास का निर्णय परमहंस की उपस्थिति में ही लिया गया था। ये उनके दृढ़ संकल्प शक्ति का ही कमाल था कि तय की गई तारीख, जगह और शुभ मुहूर्त नौ नवंबर उन्नीस सौ नवासी को शिलान्यास कार्यक्रम पूरा हुआ। तीस अक्टूबर उन्नीस सौ नब्बे को अयोध्या में कार सेवकों का नेतृत्व और मार्गदर्शन भी किया। दो नवंबर उन्नीस सौ नब्बे को कार सेवकों के बलिदान के वो खुद साक्षी थे। बलिदानी कार सेवकों के शव दिगंबर अखाड़े में ही लाकर रखे गए। अक्टूबर उन्नीस सौ बानवे में दिल्ली की धर्म संसद में छह दिसंबर की कार सेवा के निर्णय में ही परमहंस रामचंद्र दास की मुख्य भूमिका थी। अक्टूबर दो हज़ार में गोवा में केंद्रीय मार्गदर्शक मंडल की बैठक में परमहंस दास महाराज को मंदिर निर्माण समिति का अध्यक्ष सर्वसम्मति से चुना गया। जनवरी दो हज़ार दो में अयोध्या से दिल्ली तक चेतावनी संत यात्रा का निर्णय रामचंद्र दास का ही था। मार्च दो हज़ार दो में शिलादान पर अदालत ने रोक लगाई तो परमहंस दास ने घोषणा कर डाली कि अगर मुझे शिलादान नहीं करने दिया गया तो मैं कोई रसायन खाकर अपने प्राण त्याग दूंगा।
रामचंद्र दास ही थे जिन्होंने इस आंदोलन को धार दी, रुके नहीं, डरे नहीं, आखिर सांस तक कह दिया राम मंदिर तो बनकर रहेगा। राम जन्मभूमि आंदोलन को जन जन का आंदोलन बनाने के लिए परमहंस दास ने लगातार काम किया। देश के कई मंदिरों में दलित पुजारियों की नियुक्ति करवाने में उनकी भूमिका प्रमुख थी, इसीलिए मायावती खुद उन्हें खूब मानती थी और आखिर में राम मंदिर आंदोलन को धार मिली। नौ नवंबर उन्नीस सौ नवासी को जब अयोध्या में राम जन्मभूमि का शिलान्यास कार्यक्रम होना था, तब हजारों साधु संतों की मौजूदगी में कामेश्वर नाम के एक दलित युवक के हाथों में राम मंदिर के लिए पहली ईंट रखवाई गई थी। इस शुभ काम के पीछे भी परमहंस रामचंद्र दास की ही भूमिका थी, यानी कि परमहंस रामचंद्र दास ही थे जिन्होंने सबसे पहले राम मंदिर की पहली ईंट रखवाई। जब जब राम मंदिर आंदोलन का जिक्र आता है, परमहंस रामचंद्र दास का नाम सबसे आगे होता है।